हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज मैं आप लोग के लिए एक और नई रेसिपी लेके आई हूँ। रेसिपी का नाम है मटर मशरूम मसाला। ये बहुत ही टेस्टी बनती है और इसके आगे तो चिकन और मटन दोनों फेल हो जाते हैं। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ, लाइक, शेयर एंड कमेंट्स करें। तो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए मटर मशरूम मसाला बनाना शुरू करते हैं। ये सारी सामग्रियाँ हैं। ये मशरूम है, इसको मैंने गुनगुने पानी में एक चम्मच नमक डाल करके मैंने इसको 10 मिनट के लिए छोड़ दिया है। ये इसके कुछ मसाले हैं। दो मीडियम साइज़ का प्याज है तड़के के लिए, एक इंच अदरक का टुकड़ा और 10 कलियाँ लहसुन की, डेढ़ सौ ग्राम के करीब मैंने मटर लिया है। ये थोड़ी सी धनिया है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर, वन टीस्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी का पाउडर और वन टीस्पून जीरा और एक बड़ी इलायची और चार लौंग, दो छोटी इलायची। इन सबों का मैं पेस्ट बना लूँगी। सबसे पहले मैं मशरूम को छीलूँगी। इसको साइड से ऐसे करके ऐसे मैं निकाल लूँगी। ऐसे करके मैं मशरूम को साफ कर लेती हूँ और फिर मैं इसे छोटे छोटे टुकड़े में कर लूँगी, क्योंकि इसकी साइज़ बड़ी है तो ये दो के जगह मैं चार करूँगी। इस टाइप से मैं मशरूम को कट कर लूँगी। मशरूम को मैंने साफ करके काट लिया है। इसकी डंडी को अगर आप चाहें तो रखें या फिर निकाल दें। कोई इसे पसंद करता है और कोई इसे पसंद नहीं करता, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से अगर आप इसकी डंडी रखना चाहें तो ठीक है। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं, बनाना शुरू करें। मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। वन टेबल स्पून मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है, दो तेज़पत्ते के टुकड़े। अब मैं इसे थोड़ा सा ब्राउन कर लूँगी जिससे इसका फ्लेवर आ जाए। तेल गरम हो गया है, अब मैं इसमें प्याज डाल दूँगी।
प्याज को मैं गुलाबी भून लूँगी। मटर और मशरूम की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। इसके आगे तो मटन और चिकन भी फेल हो जाते हैं। मैं इसे ब्राउन होने तक भूनूँगी। प्याज ब्राउन हो गया है। दो मिनट लगे इसके ब्राउन होने में। थोड़ा सा मैं इसको और ब्राउन करूँगी। इसमें मैं एक पिंच नमक डाल दूँगी, जिससे प्याज फटाफट ब्राउन हो जाता है। देखिए प्याज अच्छी तरह से ब्राउन हो गया। अब मैं इसमें मसाले डाल दूँगी, जिसको मैंने तैयार किया है। खूब अच्छी सी खुशबू आ रही है अदरक और लहसुन की। अब मैं इसमें सूखे मसाले डाल दूँगी। ये गरम मसाला है, वन टीस्पून ये हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च, टेस्ट के हिसाब से आप लोग ले लेना। ये हाफ़ टी स्पून हल्दी और ये नमक है, हमें इसे टेस्ट के अकॉर्डिंग ही लेना है। अब मैं इसे अच्छी तरह से भून लूँगी इसको। इसे तब तक भूनना है जब तक इसका तेल रिलीज ना हो जाए। इसे मैं ढक दूँगी और इसे मैं अच्छी तरह से भून लूँगी। मैं ढक्कन को खोलती हूँ। एक मिनट के लिए मैंने ढक्कन लगाया था। अब मैं इसमें मटर भी डाल दूँगी। अब मैं इसे कवर करके धीमी आंच पे पका लूँगी। तब तक पकाना है जब तक कि मटर गल ना जाए। अब मैं लीड को खोलती हूँ। मसाले अच्छी तरह से भून गए हैं। फ्लेम को मैं हाई करूँगी। पाँच मिनट तक मैंने मसाले को भूना है। मसाला जितना भुनेगा, मसाले की फ्लेवर उतनी अच्छी आएगी। अब मैं इसमें मशरूम को डाल दूँगी। अभी मैं इसमें पानी नहीं डालूँगी। मुझे मशरूम को भूनना है, क्योंकि मशरूम अपना मॉइस्चर रिलीज़ करेगा।
फ्लेम को लो कर दूँगी। अब मैं ढक्कन को खोलती हूँ। देखिए, मसाला और मशरूम अच्छी तरह से भुन गया है। अब मैं इसमें थोड़ा पानी डाल दूँगी। ये मसाले वाली पानी है। अब मैं इसमें थोड़ी धनिया डाल दूँगी। अब मैं मटर गलने का वेट करूँगी। देखिए, मटर गल गया है। पाँच मिनट में इसे और पका लूँगी। कवर कर देती हूँ। पाँच मिनट बाद मिलते हैं। चलिए सब्ज़ी को चेक करते हैं। पाँच से सात मिनट हो गए। देखिए, सब्ज़ी बनके तैयार है। बहुत ही लाजवाब बना है। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। आप इसे रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, नान के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए। बहुत ही मज़ेदार बना है। तो आप लोग भी ट्राई कीजिए। मटर मशरूम मसाला तैयार है। अब मैं इसे डिश आउट करती हूँ। गैस को बंद करती हूँ। मटर मशरूम मसाला बनके तैयार है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। बिल्कुल मटन के स्टाइल में बना है। तो आप लोग भी ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि कैसा बना है। अगर पसंद आए, लाइक, शेयर एंड कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.